दोस्तों नमस्कार मैं हूँ सुरेश और आप सो भी लोग देख रहे हैं टेश्टाल अडवाईसर दोस्तों आज हम आपके साथ में डिसकस करने वाले हैं कि जो हमारी तो उसका construction कैसे किया जाता है और किसी भी सुर्फर को बनाने का क्या जैसे कि मेरे आने वारे आपको वीडियो के नोटिक्विकेशन आप तक पहुंचते रहें तो गैस डिसकर्शन शुरू करते हैं जैसा कि मैंने आपको बहले बताया कि आज के डिसकर्शन का टॉप्विक है और उसका ड्राफ और प्लेम और बॉन फेस वेटफौर्ट कॉट बीम में क्या डिफरेंस होता है तो गैस बेलकुंस शिंपल सी बात है कि जो आपका कॉट बनता है तो कॉट का फरक होता हुआ अप है तो जो कॉट का फेस होता है उसके उपर यदि आपको टूल लाइंस होती है और याधी कॉर्ड का फेश है वो प्लेन दिखाईचे देता है तो वह आपकी प्लेवर से वेटफ़ॉड य। घॉआर ग्रडाइस या जो आपकी सब्सक्रों बंदेता है है मिज़े है तो इसके नियम लगबग वही बनाते हैं तो आपको अपनी बीव रीपीट के अंदर दो कोड बनाने होते हैं, मθलिख के अंदर दो कोड एक साथ बनते हैं ही कोड़ जूपरी प्रेयोग करेंगे और तो आप नंबर प्रिक्स पर रेपीत होंगे itt वो आपकी जो basic weave है tool की उसके just double होंगे जैसे कि आपकी two up and down की tool है उसके अंदर आपके number of fix कितने हैं तो number of fix होंगे आपके three तो आपकी जो tool face wet for coat weave बनेगी उसके अंदर six fix पर repeat होंगे अब बात आती है आपकी जो face end होते हैं तो आप face end किस तरीके से decide करेंगे तो इसका बिल्कुस simple सा तरीका है आपको अपने cord की कितनी चोड़ाई रखनी है तो उसी हिसाफ से आप अपने cord के अंदर number of ends decide करेंगे और चूंकि आपकी complete weave के अंदर दो cord होते हैं तो suppose कि ये एक cord के अंदर आप तीन repeat चला रहे हैं मतलब two up and down की तीन repeat हैं आपके एक cord के अंदर तो आपके एक cord के अंदर कितने ends हो गए तो एक cord के अंदर जो ends होंगे वो होंगे three into three is equal to nine अब आपको पूरे weave में निकालना है complete repeat में निकालना है तो आप nine into two कर देंगे तो आपके जो cord end है total weave के अंदर वो निकल के आ जाते हैं अब गाइस मैं आपको बताता हूँ तो फेस वेटफॉर कोड वीव के बारे में आप यहां पर देख सकते हैं इसके माध्यम से मैंने बना कि यहां पर दिखाई हुई है और मैंने यहां पर आप देखेंगे जो हमने basic weave लिया है वो हमने लिया है तो अप बंडाउं की weave है य स्के अंदर हमने के लिया है आप देखिए, हमने 3 repeat लिया है यहां पर वेखेंगे से 1,2,3 invent Povia 141,2,3, 1 repeat नहीं हो गई मतलब हमने 2 up bun down की 3 repeat लिया है 1 और कोड के अदर और इसी तरीके से 3 repeat यहां पर लिया है हमने तो आपके totaländer जौ फेस है and हो इस एथ मतलब 18 एंड हो गए और आप देखेंगे तो मैंने आपको बताया था कि जो आपकी बेसिक वीव है जो आप फेस एंड पर भरेंगे तो उसमें तीन पिक हैं आप उपर देखिए यह तीन पिक हैं एक दो तीन तो आपको जो नमबर ओफ पिक्स पर रिपीट लेने पढ़ेंग आपको जैसे की पता है कि जब आप कोई भी वेट फोर कोड भी बनाते हैं तो एक पिक के लिए आपका धागा जब नीचे फ्लोट करता है वेफ्ट का उसके अगले वाले पिक पर फिल करते हैं तो यह चीज अल्टरनेट पिक पर होती है आप यहां पर देखिए यहां पर दागा फिलोट करेगा नीचे तो यहां पर डियाइंग भरिए फिर यह वाला फिलोट करेगा वेट का धागा नीचे यहां पर डियाइंग भरिए फिर यह वाला वेट का धागा फिलोट करेगा फिर यहां पर यहां पर इस तरीके से यहां पर है अब आप किस तरीके से बन तो गाइस सबसे पहले आप मार्क करेंगे कटेंगे के दागे और कटेंगे के दागे कैसे मार्क करेंगे जो आपका पहले दागा है पहला एंड है उसको आपने कटेंगे मार्क कर दिया एक नंबर और इसके बाद में जो आपकी फेस्क एंड की जो रिपीट है मनला उसमें कि दहागे ली होए आपने तो आपने तीन रिपीट ली तो तीन इंटु तीन वराबर नो तो यहांसे दहागी के लीजिए एक दो तीन definitelyज़ी तो नो के बाद में फिर आपने दो cutting end ले लिए मतलब 11 नमबर 12 नमबर cutting end हो गए इसके बाद में फिर आपका 9 धागे आएंगे जो आपके face के होंगे यहाँ पे देखिए 1 2 3 4 5 6 7 8 9 तो यह हो गए आपके face के end फिर से नो और इसके बाद में फिर आपको लाश्ट वाले धागे को cutting end मार्क कर देंगे अब आपको क्या करना है जो मैंने आपको बताया था आपकी यह वीव है जो पार्ट में डिवाइड हो गई है देखिए आप यहां से लेके देखिए और 11 नम सबस्यांद मनें क्रताम दूसरा वाला part हो हुगा तो आप सबसे पहले पहले पर्ट को भनेंगे यह वाला पहला पार्ट है इसमें आपको क्या करना है कि जो आपके वैफ्ट के धागे हैं तो हर अल्टरनेट पिक पर वैफ्ट के धागे को आपको बॉटम साइड में फिलोट कराना है तो देखिए यहां पर यहां पर यहां पर यहां पर यहां से यहां तक हमें सारे के सारे जो एंड है अप कर दिये तो यहां पर वैफ्ट का ध स्टेइगेंड के बीच में यह वाला क्थे गंड और इसकी बीच में जो भी वाटा एक है को सब को अपकर दिया तो आपका पिक नमबर यह पिक नमबर तीन और पिक नमबर माच पर क्या होगा कि जो वेट के धागे हैं बॉटम साइट में फ्लोट करने लगेंगे गाइस अब आप इस तरीके से इधर भी देखिए आपका जो दूसरा पोर्शन है 12 नंबर से लेके 20 नंबर तक तो यहां पर आप क्या करेंगे कि जो आपको वेट के धागे फ्लोट कर तो यहां पर देखिए यह वाला हमने छोड़ दिया इस पर सारे दागे अप कर दिये फिर यह चोड़ दिया सारे दागे फिर यहां पर कर दिये फिर यह चोड़ दिया फिर सारे दागे यहां पर आप कर दिये अब आपका जो वेट के धागे बॉटम साइड में फ्लोट कर करना है तो देखिए बन प हो गया और भीजा जाती है तो लास्ट वाले एंड की लिफ्टिंग देखते हुए हम नीके से एक कॉलम् छोड़ देते हैं यह वाला कॉल हमें चोड़ दिया तो यह वह अब यह वाला फिया और इसके पादम है फिर हमने यह वाला छोड़ दिया फिर वन आप यह और वन आप यह तो इस तरीके से आप यह भी पांच नमबर, श्य नमबर, साथ नमबर, आठ नमबर, नौ नमबर और जस नमबर में भर देंगे तो आपका एक पोर्शन कम्प्लेट हो गया और इसी तरीके से आप जो रिपीट है उसको आगे वाले एंट्स पर कॉंपी कर देंगे तो आपकी जो वीव है टुल फेस वेट फॉर कोड वीव वो बनके तयार हो गई तो गाइस देखिए ड्राफ्ट कैसे बनेगा बहुस शिंपल सी चीज है वर आपको थोड़ा सा ध्यान रखना पड़ेगा यह हमने ड्राफ्ट बना के दिखाय हुआ है आपको बड़ आप यह देखिए कि यह ड्राफ्ट बनेगा कैसे तो बहुस शिंपल सी चीज है मैंने आपको पहले भी बताय हुआ कि दो हिट्स आप तो कटेंग एंड के लिए लेने है आपको और चुकि आपकी जो फेस एंड की वीव है वो क्या है 2-up and down है तो 2-up and down के लिए आपको फ़र्ष्ट काइदर 3-heal-shap यूज करेंगे और 2-nd काइदर भी आप 3-heal-shap यूज करेंगे तो आपका ड्राफ्ट कम्प्लीट हो जाता है तो इस तरीके से आपको कितने लेने पढ़ेंगे आपको लेने पढ़े जैस देखिए आप सबसे पहले एकनबर फिर यह देखिए आपका 12 नंबर振म आपके तो नंबर भर दिया अब देखिए जो फशर्ष्ट काउर इदetime in अपगाइजसे 10 नंबर first है उसके फिरस्ट कोड को देखिए किस तरीके buru एंगे तो आप देखेंगे एंड नमबर दो तो एंड नमबर दो की लिफ्टिंग देखिए आप फाइब ओपन डाउन तो इसको हमने थार्ड हिल शाप नमबर और इसके बाद में इसको देखिए तो यह वाला जो लागा है तीन नमबर का एंड इसकी लिफ्टिंग आपकी दो नमबर से मिल लई हो ना तीन नमबर से मिल लई है तो इसको भी सेप्रेट हील शाप चाहिए तो यहां पर हमने चार नमबर दिया तो इसके आगे तो आपको रिपीट ही करना है क्योंकि हर तीन धागे के बाद में रिपीट पूरी हो जा रही है तो आप इसी तरीके से यहा को ड्रो करना है और कौन को से फ्रेमने करना है वह आप देखिए आपका एंड नमबर 13 है वह आपके सेकंड कोड का फर्स्ट एंड है तो आप देखेंगे तो यह है आपका फोर आप वन डाउन बन अप आप यहां पर देख लिए कहीं पर आपको दिखाई पड़ जाए फोर इसके लिए आप एक सेप्राइड हिल्ट्च दिया इसमें बर दिया और इसके बाद मैं आप चोज़ान नमबर देखेंगे तो यह भी किसी से मैंच नहीं कर रहा तो इसको भर दिया आपने आठ नंबर में आपकी यह रिपीट पूरी हो गई यहाँ पर तीन धागे की तो यही वाला इधर कॉंपी हो जाएगा तो यह हो जाएगा फिर से छे, साथ, आठ, छे, साथ, आठ, तो इस तरीके से आपकी जो ड्राफ्ट है टुल फेस वेट फॉर्ट कोर्ड के लिए वो बनके त्यार हो जाती है आपको आठ हील्ट साब का प्रियोग करना है दो कटिंग एंड के लिए और तीन हील्ट साब आपको फर्स्ट कोर्ड के फेस के लिए प्रियोग करना पड़ेगा तभी आपका टुल फेस वेट फॉर्ट कोड बनेगा अब गाइस मैं बताता हूं आपको पैक प्लान के बारे में तो आप पैक प्लान निकालने का बहुत शिंपल सा तरीका है और मैं कई बार आपको बता चुका हूं कि कैसे रीट करते है हो कैसे बनाया जाता है तो फिल फी मैं आपको यहां पर रिपीर करता हूं गारола देखिए यहां पर है तो आपने रिशफाठर कितने प्रोट की ये आठी हम कीए है अब आप देखिए सबसे पहला नंबर का हिंचा इरन्वर का ही यहां परillon करते है घा कौन कौन से धागे बरया है तो एक नंबर हुसा है नंबर के बाद wahod बारा नंबर कुषी की में कर देज дней है तो एकन मपर का आपका पना बन डूंब और वन ग्ण कॉंपर यहां मठोने नंबर हो उख्षा और कॉन्अ मेंकन पर इसवैसे हैं तो यहां युआ तो आप देखेंगे कि दो नंबर में कौन कौन से धागे बने आपके तो आप देखिए दो नंबर में एक तो आपका ग्यारा नंबर भरा हुआ यह वला और आपका भरा हुआ बाइस नंबर तो आप ग्यारा नंबर की जो लिफ्टिंग है कौपी कर दीजी आप दो नंबर प यह आपका heaps up number 3 तो इसमें दो नमबर भरा हुआ है तो दो नमर की जो lifting है आप heaps up number 3 पर copy कर देंगे तो यह देख लेजिए दो नमबर एक दो तीन चार पांस वंद्रा 5 up 1 down है तो आप तीन नमबर पर 5 up 1 down कर देंगे एक, दो, तीन, चार, पांच के लिए अप हो गया और एक के लिए डाउन हो गया अब आप इसी तरीके से देखेंगे हीड्साप नंबर चार तो हीड्साप नंबर आपका चार कहां पर आ रहा यह है आपका हीड्साप नंबर चार और हीड्साप नंबर चार में आपका धागा बढ़ा हुआ है और नमबर तीन देखेंगे आप उसकी लिफ्टिंग किस तरीके से बढ़ कर रही है वन आप वन डाउन फोर अप तो आप यहां पर देख लिजिए वन आप वन डाउन और फोर अप अब देखेंगे तो यह आपका हिट्शाप नमबर पांच में जाब आप तो यहां पर देख लिजिए आप त्री अप वन डाउन और तू अब देखेंगे आप हील्शाप नमबर च्छे तो हील्शाप नमबर च्छे में जाब आप देखेंगे तो धागा वरा हुआ आपका यह वला तो यह कौन सो धागा है यह आपका 30 नमबर तो 30 नमबर की हुआ है यह आपका चोदा नमबर है तो थो चौदार मगवर की लिफ्यगेर की दिए वन डाउन फाइब तो यहां पर देख रहे है यह उन भी बन गया ड्राफ भी बन गया और भी बन गया तो गाइस आप आसानी से जब आपको जरूरत पड़े तो आप ट्विल फेस बैट फॉर्ट कोड भी बना सकते हैं और एक शीज में आपको फरसे बता जेता हूं कि यदि आपको कोड की जो विद्ध है वो चेंज करना हो तो क्या करेंगे कि जो आपके फेसेंड है तो उनकी संखीय बढ़ाते जाएंगे और यदि आप जो कॉड है उसको और जद प्रमिनेंट करना चाहते हैं जैसे अभी आपने टुअप बंदाउं की भी उसकी जदि आप ठीप बंदाउं की करेंगे तब क्या होगा तो आपके ज तो नंबर ऑप एंड्स लेने पड़ेंगे हर कौड के अंदर वो होंगे आपके 12 तो इस तरीके से आप कर सकते हो आपको कटिंग एंड के हाद में कोई भी शड़ चाड़ नहीं करनी है तो गाइस देखके मताएं मेरा वीडियो कसे लगा यदि आपको मेरा वीडियो अच्छ करेंगे लानुआ